दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने vivo t2x के फ़ोन में आप जो है incoming call animation कैसे सेट करेंगे, जैसे incoming call side border light या जो है face lock animation और जो यहाँ पे fingerprint animation, काफ़ी एनिमेशन होते हैं जैसे charging animation यानी dynamic effects जितने भी होते हैं आप लोगों को सारे इफेक्ट मैं आपको सेट करना दिखाऊंगा कैसे आपको सेट किया जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना। सबसे पहले अपने फ़ोन में आप सेटिंग ओपन करेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा आपको। यहाँ पे नीचे थोड़ा सा आना है, एक ऑप्शन मिलेगा dynamic effects का, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे बहुत से ऑप्शन शो होंगे। अगर आपने अपने फ़ोन को अपडेट कर दिया है तो अच्छी बात है। और यहाँ पे एम्बेड लाइट ऑप्शन मिलता है इफेक्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑल ऑन स्क्रीन डिस्प्ले इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा नीचे आएंगे, incoming call का ऑप्शन इसको भी ऑन कर देंगे और light effect for incoming call इस पर हम क्लिक करके incoming call light effect लगा सकते हैं, जिसे बॉर्डर लाइट भी कहते हैं, incoming call border light. तो यहाँ पे आप लोग इसको भी अप्लाई कर सकते हैं। और जो एनिमेशन दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में कुछ एनिमेशन नहीं शो हो रहे हैं तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको अपना फ़ोन अपडेट करना है। इसके बाद आपके फ़ोन में सारे एनिमेशन आ जाएंगे। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन को ऑन करके नोटिफिकेशन एनिमेशन भी आप लोग लगा सकते हो। और बैक आते हैं तो यहाँ पे fingerprint आइकॉन animation हो गया, fingerprint रिकॉग्नाइजेशन animation हो गया, charging animation हो गया, और usb इंटरनेशनल animation हो गया। सारे एनिमेशन आपको यहाँ पे दिख जाएंगे और कोई भी एनिमेशन आप यहीं से लगा सकते हो।